CMA intermediate group two corporate accounting जबरदस्त एनालिसिस लेके आया हूं आपके लिए दोस्तों। कॉर्पोरेट अकाउंटिंग एंड एक्चुअली में ऑडिटिंग साथ में। सर आपकी एक्सपर्टीज ऑडिट में भी है? नहीं डियर, जिसकी एक्सपर्टीज है उसी से एडवाइस लेके आया हूं। तो कॉर्पोरेट अकाउंटिंग एंड ऑडिटिंग जो 100 मार्क्स का आपका सब्जेक्ट है ग्रुप टू के अंदर, उसका जबरदस्त एबीसी एनालिसिस लेके आया हूं। कौन से चैप्टर्स आपको पहले करने हैं, कौन से बाद में करने हैं, कौन से आप नमस्ते कर सकते हो कि ये नहीं करने भैया, जो जीरो मार्क्स आपको देके जाएंगे एग्जाम में अगर कर भी लो तो। तो डियर शुरू करते हैं बिना किसी देरी के, लेकिन मैं आपको बता दूं फाइनेंशियल अकाउंटिंग का वीडियो ऑलरेडी कल ड्रॉप हो चुका था और नेक्स्ट डे यानी कि अब से अगले दिन कल आपके लिए लॉ का वीडियो आने वाला है। तो एक काम करो, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो अगर आपने अभी तक नहीं किया तो। तो डियर शुरू करते हैं आपके कॉर्पोरेट अकाउंटिंग एंड ऑडिटिंग का एनालिसिस। सबसे पहले डियर मैं आपको बता दूं, कॉर्पोरेट अकाउंटिंग में मैं सिलेबस को डिस्कस नहीं करूंगा क्योंकि सिलेबस आप ऑलरेडी जानते हो आपके पांच मॉड्यूल्स में डिवाइडेड है। आपका फर्स्ट चैप्टर है आपका शेयर्स एंड डिबेंचर्स, दूसरा फाइनल अकाउंट्स, तीसरा आपका कैश फ्लो स्टेटमेंट, चौथा बैंक, बैंकिंग इंश्योरेंस इलेक्ट्रिसिटी और पांचवा आप जानते हो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स। ये पांच मॉड्यूल्स में आपका कॉर्पोरेट अकाउंटिंग का सिलेबस डिवाइडेड है, ठीक है। और इन पांचों में से मैं डायरेक्टली आपको एनालिसिस पे लेके चलता हूं, ए कैटेगरी में मैंने कौन-कौन से चैप्टर्स रखे हैं। तो आ जाओ मेरे साथ डियर। आपके ए कैटेगरी में जो चैप्टर्स हैं as per ABC analysis, maximum आपको 35 घंटे देने हैं डियर। मैं आपको बता दूं सिलेबस के अंदर उसमें ए कैटेगरी में आपको कितने घंटे देने हैं। तो ए कैटेगरी में डियर 23 से 45 मार्क्स आपके कवर, कवर होंगे। 45 मार्क्स सिर्फ ए कैटेगरी में, 18 घंटे का रिवीजन है। सबसे पहला चैप्टर है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स ऑफ कंपनीज। भैया आता ही आता है, 10% की वेटेज है इंस्टीट्यूट की, लेकिन इंस्टीट्यूट देता ही देता है। 14 नंबर का क्वेश्चन भी दे देता है वो कभी कभार, कभी कभार छोड़ो हर बार दे रहा है। तो क्यों ना इसको करके जाएं डियर। 4 से 6 घंटे लगेंगे, सारे एडजस्टमेंट्स पढ़ के निकाल देना। और 10 से 14 मार्क्स मिनिमम है ये, ज्यादा आ जाए तो बस सोने पे सुहागा, क्योंकि 14 मार्क्स का क्वेश्चन और प्लस 2 का एमसीक्यू में टपक गया तो 16 मार्क्स हो जाएंगे। तो क्वेश्चन फिक्स है, फाइनल अकाउंट्स का आएगा ही आएगा। दूसरा चैप्टर है डियर आपका banking, module 4, banking insurance electricity. Actually में पूरा का पूरा मॉड्यूल 4 आपको करके जाना है। फिक्स क्वेश्चन है, 10% की वेटेज है, लेकिन 12-14 मार्क्स कवर हो ही जाते हैं। तो इसको आपको ढाई ढाई घंटे में बैंकिंग इंश्योरेंस करने हैं, इलेक्ट्रिसिटी करना है डियर 2 घंटे में, और हर चैप्टर में 2 से 7 मार्क्स कवर्ड हो रहे हैं, ठीक है। तो ये आपको करके जाना है। और इसमें इलेक्ट्रिसिटी आप जानते हो कंपैरेटिवली दोनों से इजी है। आखिरी में डियर कैश फ्लो स्टेटमेंट, ये भी 10% की वेटेज रखता है, लेकिन अगेन एग्जाम में क्वेश्चन इसका फिक्स है, मिनिमम 7 मैक्सिमम 14, ठीक है। हालांकि मैंने 7 से 10 मार्क्स इसमें लिखे हैं, 5 घंटे आपको लग सकते हैं अगर आप सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हो तो, ठीक है। कम भी लग सकते हैं डियर, 4 घंटे इसको लिख लेना, ठीक है। अब यहां पे आपने दे दिया 18 घंटे और मार्क्स गेन हुए 23 से लेके 45।
तो डियर अब आते हैं आपकी कैटेगरी बी पे। बी कैटेगरी में आपके 8 से 26 मार्क्स गेन हो सकते हैं और डियर मैक्सिमम आपको 12 घंटे इसमें लगने चाहिए। पहला चैप्टर है आपका इंड एस टू। सर आपने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स और शेयर्स एंड डिबेंचर्स जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो तो आपने ए कैटेगरी से हटा के बी में डाल दिया, जानबूझ के डाला है, अभी आपको पता लग जाएगा क्यों। Ind A S two dear MCQ में आता ही आता है और अगर उसका फुल फ्लेज क्वेश्चन आया तो 7 मार्क्स का वो भी बनेगा। तो आपको 1.5 से 2 घंटे में इसको रिवाइज करना है और प्लस 2 से 7 मार्क्स आपके गेन हो जाएंगे। दूसरा Ind AS 1 theoretical chapter आप जानते हो, इसको 1 घंटे में पढ़ के निकाल देना। अगेन 2 से 7 मार्क्स आपके इजीली कवर हो सकते हैं अगर एग्जाम में क्वेश्चन आया 7 नंबर का तो। अब आते हैं आपके शेयर्स एंड डिबेंचर वाले चैप्टर पे। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आपने 2 कर लिए, बहुत है, अब बाकी को छोड़ दो अभी के लिए। शेयर्स एंड डिबेंचर बहुत बड़ा चैप्टर है डियर, बहुत बड़ा चैप्टर है, उसमें बहुत सारे अलग-अलग छोटे-छोटे चैप्टर्स हैं। उसमें से जो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं, मतलब जो 2 चैप्टर आ सकते हैं एग्जाम में, वो 2 आपके बी कैटेगरी में आएंगे, उसको रिवाइज कर लेना, उसके बाद ही बाकी चैप्टर्स पे आपको जाना है। पहला redemption of preference shares and buy back of equity shares. आप बोलोगे मैंने इन दोनों को साथ में क्यों रखा? डियर प्रेफरेंस शेयर और equity, redemption of preference share और बाय बैक ऑफ इक्विटी के कॉन्सेप्ट्स में सिमिलैरिटी है, दोनों एक साथ पढ़ा आप पढ़ोगे तो आपको इजीली ये जल्दी से रिवाइज हो जाएंगे। जिन बच्चों ने पढ़ रखा है वो जानते हैं बात। 3 से 4 घंटे लगेंगे दोनों को करने में और 0 से 7 मार्क्स आपके कवर होंगे। सर 0, हाँ नहीं आए तो क्या करोगे, 0 तो मार्क्स आएंगे। तो अगला चैप्टर आपका issue and redemption of debentures. Debentures का क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार आ चुका है और तीन चार से 5 घंटे इसको लगेंगे और 4 से 5 मार्क्स, सॉरी 0 से अगेन 7 मार्क्स तक की आपको देखे जाएगा। ठीक है, हाँ सर डियर 12 घंटे में आपको 8 से 26 मार्क्स यहाँ पे मिल सकते हैं। सर ये तो मार्क्स कुछ 50 से ऊपर हो गए। हाँ डियर, हर सब्जेक्ट का पेपर 50 का जो होता है वो कम से कम 65 का बनता है, टोटल 130 मार्क्स का पेपर बनता है। ठीक है, तो आखिरी कैटेगरी में आ जाओ। आखिरी कैटेगरी में आपको मिलने वाले हैं डियर 0। सर 0, हाँ डियर, इसको तो मैं कह रहा हूं नमस्ते ही कर दो चाहे, लेकिन अगर टाइम बचे तो इसको प्लीज करके जाना, क्योंकि 100% कॉर्पोरेट अकाउंटिंग पढ़ के जाओगे तब भी आपकी एक्यूरेसी 100% नहीं होगी, ये बात आप भी जानते हो। कहीं ना कहीं वो क्वेश्चन कॉर्पोरेट अकाउंटिंग में घुमाता ही घुमाता है। ठीक है, तो यहां पे 0 से 14 मार्क्स आपके कवर होंगे और मैक्सिमम 4 घंटे आपको देने हैं बचे हुए चैप्टर्स में। जितने भी आपके बचे हुए चैप्टर्स हैं, issue, forfeiture, reissue, bonus shares, आपका स्वेट इक्विटी और ईएसओपी, एसपीपी, ये सारे फर्स्ट चैप्टर के अंदर मौजूद हैं, आप जानते हो। और आपके बचे हुए accounting standards and underwriting of securities, ठीक है, ये आपको कवर करके जाने हैं डियर। 6 से 8 घंटे आपका शेयर्स वाला चैप्टर, ईएसओपी, एसपीपी 2 से 3 घंटे, 3 से 4 घंटे आपके अंडरराइटिंग ऑफ सिक्योरिटीज, 7 से 9, 0 से 7, 0 से 7 और अगेन आपके 0 से 7 मार्क्स आपको अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स कवर करके देंगे। लेकिन डियर एक बात बताऊं, मैंने इसको सी में इतने सारे चैप्टर्स को इसलिए रखा, आप खुद एनालाइज करोगे कि कॉर्पोरेट अकाउंटिंग का सिलेबस 50 मार्क्स का नहीं, वो 100 का होना चाहिए था। ये 50 का पता नहीं इंस्टीट्यूट ने बस बना दिया है, है ये 100 नंबर के पेपर के हिसाब से पढ़ाई, ठीक है। अब आप ऑडिटिंग में देखोगे कि कितना कम पढ़ना पड़ेगा आपको। तो डियर पहले एक बार चेक कर लेते हैं ए और बी में आपके कितने मार्क्स बैठ रहे हैं। अगर आप सिर्फ ए और बी पढ़ के जाते हो तो डियर 49 मार्क्स कवर हो रहे हैं। मैं कह रहा हूं 49 में इंस्टीट्यूट ने आपके 9 मार्क्स काट दिए गुस्से में आके, तब भी आप 40 मार्क्स का अटेम्प्ट करके आओगे। देखो प्रैक्टिकली तो पॉसिबल नहीं है कि ए और बी में से ही आपके 49 का आ जाए, तो अगर 40 मार्क्स का भी आप अटेम्प्ट करके आओगे 75% एक्यूरेसी के साथ आपके 30 मार्क्स यहाँ पे गेन हो जाएंगे, ठीक है। हाँ सर, आप आ जाओ डियर आपके ऑडिटिंग वाले पार्ट पे। मैं आपको बता दूं एक्सपर्ट एडवाइस ऑलरेडी मैं लेके आया हूं, तो शुरू करते हैं डियर आपके ऑडिटिंग का एनालिसिस, जो कि बचे हुए 50% सिलेबस से आता है। आप जानते हो सिलेबस आपका 3 मॉड्यूल्स में डिवाइडेड है, मॉड्यूल 6, 7 एंड आपका 8। 5 तक तो आपके अकाउंटिंग में है, कॉर्पोरेट अकाउंटिंग में। मॉड्यूल 6 में आप जानते हो बेसिक कॉन्सेप्ट्स ऑफ ऑडिटिंग है, मॉड्यूल 7 में provision relating to audit under companies act है, और आखिरी में आपका ऑडिटिंग और डिफरेंट टाइप्स ऑफ ऑडिटिंग है। डियर तीनों आपको जो करने हैं, मैक्सिमम ड्यूरेशन पहले बता देता हूं, फिर कौन से चैप्टर पहले करने हैं वो भी बताऊंगा डिटेल में। 1 से 2 घंटे आपका मॉड्यूल 6, 4 से 6 घंटे मॉड्यूल 7, 1 से 2 घंटे मॉड्यूल 8। मैक्सिमम आपके 10 घंटे लगेंगे और मार्क्स आपको मिलेंगे पहले मॉड्यूल में 18 से 14। इंस्टीट्यूट ने कुछ भी वेटेज दी हो उस पर मत जाना, एग्जाम के एनालिसिस के हिसाब से ये वेटेज मैं आपको दे रहा हूं। 28 से 40 मार्क्स अकेला आपका दूसरा चैप्टर कवर करेगा और 4 से 6 नंबर आपके आखिरी में आ सकते हैं। लेकिन एक बात बताऊं, आखिरी में कितने आते हैं अभी पता लगेगा नीचे कितने आते हैं। अब आ जाओ आपके ABC एनालिसिस पे। ऑडिटिंग में डियर कैटेगरी ए में आपको कवर करने हैं 20 से 36 मार्क्स और मैक्सिमम ड्यूरेशन 3.5 से 4 घंटे, 4 घंटे और डियर 36 मार्क्स, बहुत बड़ी डील है ये, बोनस है, लड्डू है, गुलाब जामुन है, इसको उठा के खा लो। तो डियर आपको इसमें दिया हुआ है कंपनी ऑडिट सबसे पहले सेक्शन 139 से 148 पूरा कंपनी ऑडिट आता ही आता है। 2 घंटे पढ़ोगे, 10 से 14 मार्क्स फिक्स, फिक्स स्टैंप लगा दो, ठप्पा लग जाएगा। इसके बाद आपका secretarial audit fix question dear 7 number का आता ही आता है, आधे घंटे में रिवाइज। कॉस्ट ऑडिट भी आता ही आता है, उठा के देखो ना हिस्ट्री, आधा घंटा दोगे, 1 घंटा भी दे सकते हो आप इसको, 5 से 7 नंबर इसमें भी आपके गेन हो जाएंगे। उसके बाद आपका एनएफआरए, इसको आप कहीं ना कहीं ऊपर नीचे कर सकते हो डियर। एनएफआरए को छोटा सा ही चैप्टर है, 15 मिनट पढ़ के निकाल देना, 0 से 4 मार्क्स, क्योंकि ये आता भी है और नहीं भी आता। उसके बाद आपका ऑडिट ट्रेल, अगेन ये भी आता है या नहीं आता, लेकिन एक कैटेगरी में मैंने रखा है, इंपॉर्टेंट है, जैसे एक्सपर्ट ने एडवाइस दी वैसे मैंने इसमें डाल दिया, 15 मिनट में रिवाइज हो जाएगा और आपकी 0 से 4 मार्क्स देके जाएगा।
साढ़े तीन घंटे में 20 से 36 मार्क्स गेन हो रहे हैं। अब आ जाओ कैटेगरी बी पे। डियर बी में आपका सबसे पहला है स्पेशल ऑडिट। इसका क्वेश्चन आता ही आता है एग्जाम में, 2 घंटे में रिवाइज हो जाएगा, 7 मार्क्स गेन। इंटरनल कंट्रोल 1 घंटा और अगेन आपके 7 मार्क्स। उसके बाद है आपका आईएफसी और आईएफसीएफआर, ये दोनों आपको एक साथ पढ़ने हैं डियर। आपके एज पर द मॉड्यूल दिया हुआ है, आपको दोनों एक साथ पढ़ने हैं, ज्यादा देर नहीं लगेगी, मैक्सिमम 1 घंटा थर्टी, थर्टी मिनट्स लगेंगे। और डियर ये दोनों मिला के आपके 7 नंबर के मैक्सिमम आ सकते हैं, दोनों मिला के, ठीक है। तो बी कैटेगरी में आखिरी चैप्टर है आपका टाइप्स ऑफ ऑडिट, जो कि अगेन आपके आधे घंटे में रिवाइज हो जाएगा और 4 नंबर तक इसमें आपके आ सकते हैं। 4 नंबर का क्वेश्चन आप फिक्स ही समझो। ये थे डियर ए और बी कैटेगरी। अब सी कैटेगरी को कर दो नमस्ते, क्योंकि पता है सी कैटेगरी में कितने मार्क्स आते हैं? 0। सी कैटेगरी में डियर आपके 0 मार्क्स। कॉर्पोरेट अकाउंटिंग में मैं एक बार को कह सकता हूं कि वहां पे सी कैटेगरी में से कुछ ना कुछ बी या ए में जा सकता है, लेकिन डियर कैटेगरी सी जो बताई गई है ऑडिट के अंदर उसको 0 ही समझो, क्योंकि इसमें जितना भी रिमेनिंग पार्ट बचा मॉड्यूल 6 और 7 का बचा कुचा कूड़ा कबाड़ा सब आपका कैटेगरी सी में आ जाएगा। और पता मार्क्स कितने आएंगे 4 घंटे देने के बाद? 0। मतलब मैक्सिमम 14 मार्क्स आएंगे, बट हाँ वो बहुत रैरिटी में आएंगे और ये आप खुद नोटिस करोगे एग्जाम के अंदर। तो डियर अगेन यहाँ पे ए और बी कैटेगरी में टोटल 45 मार्क्स आपके बैठ रहे हैं। मैंने इस बार ए से मिनिमम मार्क्स लिए हैं, वहां पे भी शायद मिनिमम लिए थे। तो डियर टोटल 45 बैठते हैं और फिर अगर एग्जामिनर को आप गुस्सा दिलाओगे तो आप जानते हो मार्क्स कटेंगे आपके 5। तो 40 मार्क्स में अगेन एक्यूरेसी के साथ आपके 30 मार्क्स अचीव हो रहे हैं और दोनों सब्जेक्ट्स के ए और बी सेक्शन के मिला के मार्क्स डियर एग्जेम्पशन वाले मार्क्स बैठ रहे हैं। मैं बता रहा हूं स्ट्रेटजी को फॉलो कर लो और पढ़ना चालू कर दो अभी के अभी। और डियर कल वीडियो ड्रॉप होगा आपके लॉ के सब्जेक्ट का, इंटरमीडिएट ग्रुप 1 का लॉ। और अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो तो भाई सब्सक्राइब करके जाना, तभी आपको वैल्यू एडिशन मिलेगा आपके एग्जाम्स के अंदर, ठीक है। ऑल राइट डियर, तो मिलेंगे आपसे अगली स्ट्रेटजी को लेकर अगले वीडियो में। तब तक के लिए take care and bye bye.